अस्सालामु अलेकुम वेल्कम टुटूडेंट जो बाज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे चैप्ट नुब फाइब फैक्टराइजेशन एक्सिएफ इन स्क्वाइर रूट एक्सराइज है फाइफ पॉइंट एक्सिएफ पॉलिविंग पॉलिविंग फैक्टर मैथर्ड जो आज का कुश्चन है वो है कुश्चन नुबर चैन इसमें भी तीन टर्म्स लीवी हैं पिछले कुश्चन की तरह तो सबसे पहले वाली टर्म लेंगी यानि नाइन एक्सिस्क्वार प्लस 63 एक्स प्लस 108 तो यहां पर अब हमने फैक्टराइज करना है तो सबसे पहले हम हम यहाँ पर 9 को कॉमन लेंगे तो 9 को कॉमन लेंगे तो अंदर वाले हो जाएंगे एक्सी स्कॉार plus 9 के table में 63 आता है 7 पे तो 7 x plus 108 आता है 12 पे ठीक है इसके बाद यहाँ पर हमने 9 निसी तरह से लिखना है अब यहाँ पर हम x squared plus 7 x से तो अगर हम इसे कर दें plus 4 x और plus 3 x तो यह होगे 7 x और plus 12 ठीक है अब 9 निसी तरह से राख अब हम यहाँ पर common लेंगे तो अगर हम यहाँ पर x को common लें तो x plus 4 आ जाएगा अंतर और फिर यहाँ पर plus 3 common लें तो x plus 3 forza 12 common ठीक है तो यहाँ पर 9 इसी तरह से रहा x plus 4 common और x plus 3 ठीक है तो यहाँ गई first term की आप equation कह सकते हैं answer कह सकते हैं इसके बाद second term तो वो है हमाँ पस 9 x square minus 45 x minus 216 से भी इसी तरह से यहाँ पर 9 common लेंगे अंदर आ जाएगा x square minus 9 के table में 45 5 पे आता है तो 5 x minus 216 आता है 24 पे तो यहाँ पर 9 इसी तरह से रहा अब यहाँ पर x square minus का 5 x है तो minus का 8 x plus 3 x करें तो 8 में से 3 गए तो 5 रहागा है minus का क्यूंके बड़ी value के साथ है minus फिर minus का 24 इसी तरह से अब हमने यहाँ पर लेना है common 9 इसी तरह से आएगा common अगर हम यहाँ पर x को लेंगे तो यह हो जाएगा x minus 8 और इसी तरह प्लस 3 common लेंगे तो x आ गया 3 के table में 24 आता है 8 पे तो यहाँ पर यहाँ आ गया 9 और x minus 8 common और x plus 3 second equation अब थर्ड तो थर्ड हम है हमारे पास यहाँ पर 18 x square plus 45 x minus 27 इसी तरह से यहाँ पर भी इसे 9 से common लेकर 9 2 जा 18 x square plus 9 5 जा 45 x minus 9 3 जा 27 तो यहाँ पर 9 इसी तरह से रहा अब यहाँ पर 2 x square plus का 5 x है तो हम plus का 6 x minus 6 x कर दें तो यहाँ पर 6 में से 1 है 5 x ठीक है तो यहाँ पर 9 इसी तरह से रहा अब हम आगे लेंगे common अब यहाँ पर हम common लेंगे तो अगर हम यहाँ पर 2 x common लें तो अंदर आ जाएगा x plus 2 3 जा 6 फिर यहाँ पर minus का 1 common तो आ गया x minus minus plus और 3 तो 9 इसी तरह से रहा x plus 3 और 2 x minus 1 तो यहाँ पर third term का answer आ गया अब देखना है कि in third terms में जो same bracket है या जो same term है वो कौन सी है तो यहाँ पर first term में 9 है second term में भी 9 है और यहाँ पर x plus 4 है x plus 3 है यहाँ पर x minus 80 यानि x plus 3 है तो मतलब factors is 9 or x plus 3 तो यहाँ पर से solve करेंगे तो यह हो जाएगा यह हो गया 9 x और plus 9 3 is a 27 तो hcf is equal to 9 x plus 27 answer तो इसी के साथ हमारी exercise जो है वो खतम होती है उमीद करते हूँ आपको अच्छे समझ आई होगी मजीद questions के लिए में चैनल को करें subscribe साथ ही अपने classmates and friends से share भी जरूर करें मिलते है next video में तब तक के लिए अल्ला हाफिज